बाग थाना क्षेत्र के ज्वेलर्स और गर्दनीबाग थाना क्षेत्र के अनीशाबाद स्थित वैष्णवी ज्वेलर्स में लूट की घटना का पटना पुलिस ने खुलासा कर दिया है। पुलिस ने इस मामले में तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर उसके कब्जे से आर्टिफिशियल ज्वेलरी, सोने के गहने, दो पिस्टल और सात जिंदा कारतूस भी जब्त किया है। साथ ही पुलिस आरोपियों से एक बाइक भी जब्त की है। बदमाशों ने 18 दिसंबर को इस लूट की वारदात को अंजाम दिया था। इस दौरान बदमाशों ने फायरिंग भी की थी। लूट के दौरान अपराधियों ने एक युवक की गोली मारकर हत्या कर दी थी। जिस युवक की हत्या हुई थी उसका नाम मनीष कुमार था। हत्या एक कमर्शियल कॉम्प्लेक्स में चल रहे आर्टिफिशियल ज्वेलरी शॉप के अंदर की गई थी। आंखों के सामने हुई पति की हत्या से पत्नी बदहवास है।
घटना में जो दुकान है उसके जो सेल्समैन है और वहाँ पे एक सेल्स गर्ल भी थी, उन लोगों के साथ ये घटना हो रही थी। उसी दौरान जो मृतक हैं, क्योंकि उनकी पत्नी सेल्स गर्ल है, तो वो आ रहे थे उनको ले जाने के लिए। उनका रोज़मा रोज़ाना का ये टाइम टेबल था कि रात में साढ़े आठ नौ बजे के आसपास आते थे और वहाँ से उनको लेके जाते थे। चूँकि लुटेरे पहले से दुकान में थे और ये अनायास अपनी पत्नी को लेने के लिए दुकान में घुसे तो उनको ऐसा लगा कि इन पे अटैक हो गया है, इन पर धावा बोल दिया गया है और ये पकड़े जाएंगे। उसी दौरान गोली चला दी गई और उसमें उनकी हत्या हो गई। मौके पर ही उनकी मृत्यु हो गई थी। बाद में जो कार्रवाई हुई आप लोगों के सामने है। उस घटना का मुआयना किया गया और सीसीटीवी फुटेजेस को हम लोगों ने देखा तो एक पैटर्न निकल के आया था। कुछ दिन पहले अनीसाबाद गोलंबर पर भी एक दुकान है जो कि वैष्णवी ज्वेलर्स, वहाँ पर 18 तारीख को, शनिवार का दिन था वो, शाम में लगभग साढ़े आठ बजे इसी तरह से घटना घटी थी। हड़बड़ाहट में, डेस्परेशन में वहाँ भी गोली फायरिंग हुई थी और वेशभूषा से, ड्रेस के पहनावे से और हालचाल से, हुलिया से ये आइडेंटिफाई हुआ कि ये वही दोनों अपराधी यहाँ पे भी कार्रवाई कर रहे हैं। और अनुसंधान किया गया और टेक्निकली हम लोग देखे तो इस दोनों घटनाओं के बीच एक और घटना घटी थी। वो घटना थी 21 तारीख को कॉलोनी मोड़ के पास टेम्पो में एक ट्रांसजेंडर महिला को लूट के दौरान गोली मार दी गई थी, वो मर गई थी। अगेन अगेन डिस्परेशन का क्राइम था और उसमें भी हम लोगों के जो फुटेजेस थे वो सिमिलर मैच कर रहे थे। तो वहाँ से ही हम लोगों ने अनुसंधान शुरू किया। उसमें एक अमित नाम का लड़का जेल गया हुआ था और उसके बाद उसके गिरोह के दो लोग और बाकी थे, इनफैक्ट तीन लोग, एक और सहयोगी था। तो उस पर हम लोग काम किए और काम करने के बाद इन लोग जो भी सम्मिलित अपराधकर्मी थे सबको हम लोगों ने अरेस्ट किया और जितना भी इसमें सामान लूटा गया था वो सब बरामद हुआ। वैष्णवी ज्वेलर्स का भी सामान बरामद हुआ और जो ज्वेल कार्ट का था सामान वो सारा का सारा सामान आप लोगों के सामने है और ये आर्टिफिशियल ज्वेलरी है, ये सब हम लोगों ने बरामद किया। ये लोग यंग क्रिमिनल्स हैं लेकिन बहुत डेस्परेट हैं। इनका पुराना इतिहास भी बहुत ही सुसज्जित है। इसमें 2018 में आप लोगों को ध्यान होगा, आप लोग पहले से यहाँ कार्यरत हैं, कंकड़बाग में ही एक सिपाही पे क्विक मोबाइल पे गोली चली थी। अगेन वो यही लड़का था, यही लड़का था। उस उस केस के बाद ये लोग जेल गए थे। तो लगभग चालीस महीने के बाद ये लोग जेल से निकले हैं। जेल से निकले भी दिसंबर में ही है, कोई दुर्गा पूजा में दिवाली में निकला है, कोई दिसंबर में निकला है, पिछले एक महीने के दौरान निकले हैं। और निकलने के बाद अट्ठारह को पहली घटना, इक्कीस को दूसरी घटना और छब्बीस को तीसरी घटना, सात दिन में तीन घटना। तो इनका पकड़ना एक बहुत ज़रूरी हो गया था। इसके लिए हम लोगों ने पूरी ताकत से इनके पीछे कार्रवाई की थी। इसमें कंकड़बाग थाना अध्यक्ष ने उल्लेखनीय कार्य किया है और एएसपी सदर ने भी बहुत ही त्वरित गति से इसमें अनुश्रवण करते हुए कार्रवाई कराई है। Within twenty four hours jewel card के उद्भेदन की वजह से तीनों केसेस का उद्भेदन हुआ और कम से कम जो डेस्परेशन से जो क्राइम ये कर रहे थे इस पर लगाम लग गई, नहीं तो अदरवाइज ये लोग नए साल आते आते और भी ये घटना।
इस न्यूज के प्रस्तुत करता है city centre the complete multi brand men's wear showroom Subhash Chowk DARBHANGA.
branded कपड़ों में US Polo, Flying Machine, Lawman.
Lee exclusive showroom Subhash Chowk और दैनिक कौमी तंजीम न्यूज़पेपर दरभंगा।